अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर। आज की इस वीडियो में भी हम लोग एक नहीं दो चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, चैप्टर नंबर 29 और चैप्टर नंबर 30, यानी कि 29 और 30 चैप्टर को, जो कि दोनों गज़ल है। ठीक है, क्वेश्चन आंसर के साथ हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, गज़ल किसे कहते हैं, उसका मतलब क्या है, ये सारी चीज़ें मैं इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, तो आप लोग जाकर वहाँ से देख लेंगे। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग सिर्फ खुलासा करेंगे और क्वेश्चन आंसर करेंगे और चैप्टर को समझेंगे। ठीक है, इन दोनों चैप्टर के जो राइटर है यानी कि मुसन्निफ़ है वो है Ahmad Feraj, यानी कि चैप्टर नंबर 29 29 में जो पहला गज़ल है उसको भी Ahmad Feraj ने ही लिखा है और चैप्टर नंबर 30 में जो दूसरा गज़ल है उसको भी Ahmad Feraj ने ही लिखा है। ठीक है, तो सबसे पहले मुसन्निफ़ के बारे में समझ लेते हैं। Ahmad Feraj की पैदाइश जो हुई है वो उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को पेशावर में हुई है। पेशावर नाम का कोई जगह है, वहाँ पर उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को Ahmad Faraz की पैदाइश हुई है। और उनका इब्तदाई तालीम जो है ना, शुरुआती उनका जो शिक्षा मिला वो उनके घर पर ही मिली, क्योंकि उनका घर जो है घरेलू, उनका जो घरेलू माहौल है वो अदबी और शायराना था। ठीक है, और इसीलिए वो बचपन से ही क्या कर लिए, कम उम्र में ही शेर व शायरी की तरफ माइल हुए। मतलब इनका इब्तदाई तालीम यानी कि प्रारंभिक शिक्षा तो घर पर हुई, क्योंकि घर का माहौल अदबी भी था, ठीक है, और शायराना भी था, शेर व शायरी भी किया करते थे घर के लोग, इसीलिए Ahmad Feraj जो है ना कम ही उम्र में वो भी शेर व शायरी की तरफ माइल हो गए, मुतवज्जा हो गए। ठीक है, पेशावर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर भी रहे Ahmad Feraj, पेशावर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर भी रहे और नेशनल बुक फाउंडेशन पाकिस्तान के मैनेजिंग डायरेक्टर भी रह चुके हैं Ahmad Feraj. ठीक है, इनका शेरी मजमुआ है यानी कि शेर व शायरी का किताब बारह ठो जो प्रकाशित हो चुका है। ये रूमानी मिजाज के शायर थे। ठीक है, मौत से पहले 2009 ईस्वी को बिहार के शहर दरभंगा के मुशायरे में भी तशरीफ़ लाए, यानी कि जो Ahmad Feraj है ना वो अपने मौत से पहले, मरने से पहले 2009 ईस्वी को, 2009 को बिहार के शहर दरभंगा के मुशायरे में तशरीफ़ लाए, जहाँ पर शेर व शायरी किया जाता है। ठीक है, इनका जो माहनामा है वो है इश्तियाक और दास्तान, दो माहनामा है। ठीक है, क्योंकि एक पत्र मतलब ये पत्रकार भी थे, ठीक है, इनकी कुछ पत्रिका भी है, इश्तियाक और दास्तान, ये इनका माहनामा है। ठीक है, Ahmad Feraj का इंतकाल हो गया 2008 ईस्वी को। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों के Ahmad Feraj के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, अब हम लोग चैप्टर नंबर 29 की तरफ चलते हैं, पहले गज़ल को पढ़ते हैं, फिर हम लोग दूसरे गज़ल को भी समझेंगे। ठीक है, तो मैं बुक ले लेती हूँ आप लोगों का दरख्शा का और चैप्टर नंबर 29 निकालती हूँ।
हाँ, तो चलिए समझते हैं पहली गज़ल को और देखते हैं कि क्या इसमें Ahmad Feraj बताने की कोशिश किए हैं। देखिए, वो सबसे पहले शेर में लिखे हैं कि दौलत दर्द को दुनिया से छिपा कर रखना, आँख में बूंद ना हो दिल में समंदर रखना। इस लाइन में Ahmad Feraj जो है वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो दुनिया का दर्द है वो एक दौलत है, उस दौलत दर्द को ना दुनिया से छुपा कर रखना चाहिए। ठीक है, आँख में बूंद ना हो, भले ही आँख में आंसू ना आए, लेकिन दिल में समंदर रखना चाहिए। अपने गम को दुनिया के सामने नहीं दिखाना चाहिए। कभी भी आँख में आंसू ना हो लेकिन दिल में आंसुओं का समंदर हो, कभी भी अपने गम को नहीं दिखाना है। ठीक है, कल गए गुजरे ज़मानों का ख़याल आएगा, आज इतना भी ना रातों को मुनव्वर रखना। बोल रहे हैं कि जो कल आने वाला है हम लोग का फ्यूचर, उसमें ये जो हम लोगों का ज़माना गुजर रहा है, अभी का समय गुजर रहा है, आने वाले कल में हम लोग इसी ज़माने को याद करेंगे। और अभी का जो टाइम है इतना मतलब अच्छे तरीके से मत गुजार दो, मतलब ऐसा मत गुजारो कि आने वाले कल में जब हम इस समय को याद करें तो हमको याद कर कर अफसोस हो। ठीक है, मतलब ये रातों पे मुनव्वर रखना है। ठीक है, अभी के समय पर मुनव्वर रखना है ताकि जब कल आए तो अभी की समय को याद कर कर हम लोगों को अफसोस ना हो। ठीक है, अपनी आशिफ्ता मिजाजी पे हंसी आती है, दुश्मनी संग से और कांच का पैकर रखना। मतलब इस लाइन में Ahmad Feraj बताना चाह रहे हैं कि मेरा जो मिजाज है वो बिखरा हुआ है और मुझे अपने मिजाज पर ही हंसी आती है, क्योंकि मैंने अपना जो दुश्मनी है वो एक पत्थर से ले रखी है और मैं खुद एक कांच का पैकर हूँ। अब बताइए, मैं अपने दुश्मन, मेरा दुश्मन कौन है? पत्थर है, और मैं खुद कांच, और पत्थर और कांच में लड़ाई होगा तो फूटेगा कौन, कौन टूटेगा? तो पत-, ये कांच टूटेगा। ठीक है, तो वही खुद को बोल रहे हैं कि मेरी दुश्मनी जो है वो पत्थर से है, लेकिन खुद मैं एक कांच हूँ। ठीक है, आस कब दिल को नहीं थी तेरे आ जाने की, पर ना ऐसी के कदम घर से न बाहर रखना। मतलब बोल रहे हैं कि तुम्हारी आस मतलब मेरे दिल में कब ना थी तुम्हारे आने की, मतलब मे, मेरे अंदर आशा थी कि तुम आओगी। ठीक है, पहले भी थी अभी भी है, लेकिन अभी जो मेरी आस है, ठीक है, वो ऐसी है कि मैं घर से बाहर कदम नहीं रख रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं घर से बाहर गया और क्या पता तुम आओ मेरे घर में और मैं ना ना रहूँ और तुम चली जाओ और मुझे तुमसे मुलाकात ना हो। ठीक है, इसीलिए मैं अपने घर से कदम भी नहीं रख रहा हूँ कि तुम आओ और मुझसे मिले मिले बिना ही चली जाओगी। ठीक है, जिक्र उसका सही बज़्म में बैठे हो फ़िराज़, दर्द कैसा ही उठे हाथ ना दिल पर रखना। मतलब बोल रहे हैं कि मैं किसी कहीं पर गया हूँ, किसी के महल पर बैठा हूँ, कहीं पर भी बैठा हूँ और वहाँ पर बात होते होते, जिक्र होते होते अगर तुम्हारे महबूब की बात होने लगे, ठीक है, मतलब अपने रिश्तेदारों की महबूब की बात होने लगे, तो उस वक्त तुम्हारे दिल में भले ही दर्द हो लेकिन अपने हाथ को दिल पर मत रखना, क्योंकि लोग समझ जाएंगे कि हाँ ज़रूर इससे कोई नाता है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का पहला गज़ल कंप्लीट। पहले गज़ल की मैं तशरीह कर दी, समझ गए अच्छे से। अब बात आती है दूसरे गज़ल की, यानी कि चैप्टर नंबर 30 की, ठीक है। इसमें देखिए क्या बोल रहे हैं, शुरू में, शुरू के शेर को क्या बोलते हैं, अ, मतला कहते हैं। तो इस मतले में देखिए क्या बोल रहे हैं Ahmad Feraj, क्या लिखे हैं, terehotehuemahfilmejalatehaichirag, लोग क्या सादा हैं सूरज को दिखाते हैं चिराग। इस लाइन में बोल रहे हैं Ahmad Feraj कि तुम्हारे होते हुए, ये अपने महबूब को बोल रहे हैं कि तुम्हारे होते हुए मुझे चिराग जलाने की क्या ज़रूरत है, तुम तो खुद एक सूरज हो, तुम इस महफिल में हो तो तुम यहाँ पर हो, तुम खुद एक सूरज हो, तुम्हारे रहते हुए चिराग जलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। लोग क्या सादा हैं सूरज को दिखाते हैं चिराग, मतलब बोल रहे हैं कि क्या लोग सादा हैं जो इस बात को नहीं समझ रहे हैं कि सूरज यहाँ पर है और फिर भी वो चिराग जला रहे हैं। अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा हैं, खुद नहीं रखते तो औरों के बुझाते हैं चिराग। मतलब बोल रहे हैं जो लोग अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा है, मतलब अपनी मायूस रहते हैं, वो अपने किए पर शर्मिंदा रहते हैं, वो लोग, उन लोगों के पास तो खुद के पास चिराग नहीं होता, रोशनी होती नहीं है, और खुद के पास नहीं रहती तो औरों को भी बुझा बुझाने चले जाते हैं। मतलब खुद का काम ठीक से नहीं हो रहा है, दूसरों का, का भी काम बिगाड़ो, ठीक है। इस तरह के लोग अभी भी देखे जाते हैं, अपना काम नहीं चल रहा है दूसरा का काम बिगाड़ो। उसी इसी लाइन में ये भी बोल रहे हैं कि कुछ लोग अब मायूस रहते हैं, अपने कामों पर शर्मिंदा रहते हैं, उनके पास तो खुद चिराग नहीं होता, लेकिन दूसरों के घर चले जाते हैं चिराग को बुझाने के लिए, ठीक है। बस्तियाँ दूर हुई जाती हैं रफ्ता रफ्ता, दम बदम आंखों से छिपते चले जाते हैं चिराग। इस शेर में Ahmad Feraj ये बता रहे हैं कि जो बस्तियाँ हैं हम लोगों से दूर होते जा रही हैं धीरे धीरे, ज़िंदगी का रफ्तार इतना तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, लोग इतना ज़्यादा डिजिटल होना पसंद कर रहे हैं कि वो अपने बस्तियों को पीछे छोड़ जा रहे हैं, अपने यादों को, लोग अपनापन भूल गए हैं, लोगों के बीच तहजीब नहीं है, ठीक है। बस्तियाँ धीरे धीरे छूट जा रही हैं, अब लोगों लोग जो हैं ज़िंदगी की रफ्तार में आगे बढ़ते ही जा रहे हैं, दम बदम आंखों से छिपते जाते हैं चिराग। मतलब लगातार क्या हो रहा है, हमारी आंखों से, अंधेरी आंखों से क्या हो रहा है, जो चिराग है वो छिपते चला जा रहा है। आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, क्या खबर उनको कि दामन भी भड़क उठते हैं जो ज़माने की हवाओं से बचाते हैं चिराग। मतलब बोल रहे हैं उन लोगों को क्या पता जो लोग चिराग को मतलब बचाने जाते हैं, हवा में अगर चिराग रखा है, जल रहा है, चिराग मतलब समझते हैं ना, वही मतलब दिया, वो मोमबत्ती, कुछ भी हो सकता है, चिराग का मतलब जला हुआ दिया या फिर मोमबत्ती, ठीक है। तो वो लोग बेखबर होते हैं जो मतलब जाकर चिराग को बचाते हैं, जब तेज़ हवाओं में चिराग बुझने वाला रहता है तो दौड़ कर जाकर ऐसे बुझाते हैं, वो लोग बेखबर होते हैं, उनको नहीं मालूम कि अगर उस चिराग चिराग का जो लौ है, मतलब उसका जो आग है, उनके दामन में पकड़ लेगा तो उनको उनको भी खुद नुकसान पहुंचा देगा, मतलब वो भी भड़क उठेंगे, ठीक है। मतलब इस शेर में वो बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आजकल भलाई का ज़माना नहीं है, दूसरों की भलाई करने जाओ खुद बदनाम होकर चले आओ। यही बात बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हवा में चिराग जल रहा है और जाकर चिराग को मतलब बचाओ बुझने से, तो अगर वो चिराग का जो लौ है वो हमारी दामन में लग जाए तो खुद को भी जला देगा। ठीक है, तो आप तो गए चिराग को मतलब बचाने के लिए और वही चिराग आपको क्या कर दिया, जला दिया। ठीक है, वही बात बोल रहे हैं कि आजकल भलाई का ज़माना नहीं है, अब खुद भलाई करने जाओ दूसरों की तो खुद बदनाम होकर चले आ रहे हैं लोग। ठीक है, आगे देखिए, गोसाए वक्त है हम लोग पे रोशन है ज़मीर, खुद अंधेरे में है दुनिया को दिखाते हैं चिराग। इस शेर में है ना Ahmad Feraj ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग क्या है, बदकिस्मत है, बदनसीब है, लेकिन हम लोगों के पास अकल है, खुदा ने हम लोगों को समझदारी दी है और भले ही हम लोग खुद अंधेरे में हैं लेकिन दूसरों को हम लोग चिराग दे सकते हैं, मतलब चिराग से उजाला कर सकते हैं। भले ही हम लोग का किस्मत ख़राब है लेकिन हम दूसरे की किस्मत को बना सकते हैं, क्योंकि हमारे पास समझदारी है, हम उसको सलाह देकर, एडवाइस देकर, बताकर, रास्ता दिखाकर दूसरे की चिराग को रोशन कर सकते हैं। ठीक है, बस्तियाँ चांद सितारों की बसाने वालों कर रहे अर्ज़ पे बुझने चले जाते हैं चिराग। मतलब इस शेर में Ahmad Feraj ये बता रहे हैं कि बस्तियाँ चांद पर सितारों, चांद सितारों के बसाने वालों, यानी कि चांद सितारों पर अपने घर को बसाने वालों, ज़रा अपने दुनिया पर भी नज़र डालो, तुम्हारे खुद दुनिया का क्या हो रहा है, चिराग बुझ रहा है और तुम कहीं और जा रहे हो मंगल ग्रह पर, चांद सितारों पर अपना बस्ती घर बसाने के लिए। पहले अपनी दुनिया को तो संवार लो, खुद की दुनिया का तो आ, क्या हो रहा है, चिराग बुझते जा रहा है, वहाँ के माहौल को सुधारो, अपनी दुनिया को खूबसूरत बनाओ, फिर जाना चांद सितारों पर अपने घर को बसाने के लिए। पहले खुद का माहौल ठीक हो जाए, खुद की दुनिया मतलब खूबसूरत हो जाए। तो आगे देखिए, ऐसे बेदर्द हुए हम भी कि अब गुलशन पर बर्क़ गिरती है तो ज़िंदा में जलाते हैं चिराग। इस शेर में है ना Ahmad Feraj ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग ऐसे बेदर्द हो गए हैं कि जेल में रहते हुए भी, कैद खाना में रहते हुए भी, अगर बाहर में चमन में गुलशन में जो लोग रहते हैं उन पर अगर बिजली गिरती है ना तो हम लोग खुद जेल में कैद खाना में चिराग जलाते हैं कि चलो हम लोग तो बच गए, बाहर हम लोग रहते तो हम लोगों पर भी बिजली गिर जाती। ठीक है, आगे देखिए, लास्ट शेर है, लास्ट शेर को मक्ता कहते हैं। तो इस मक्ते में बोल रहे हैं Ahmad Feraj, ऐसी तारीकियाँ आँखों में बसी है कि फ़िराज़, रात तो रात है हम दिन को जलाते हैं चिराग। मतलब इस लास्ट शेर में Ahmad Feraj ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ऐसी अंधेरा, ऐसा अंधेरा मेरी आंखों पर क्या हो गई है, बसी हुई है कि रात तो रात है, मैं दिन को भी चिराग जलाता हूँ। मतलब लोग तो रात को ही चिराग जलाते हैं और मेरे आंखों पर ऐसे अंधेरा छा गया है कि मैं रात को तो रात को जलाता हूँ लेकिन दिन में भी चिराग को जलाता हूँ। ठीक है, और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 30 यानी कि 30 दूसरा गज़ल भी कंप्लीट होता है। अब ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को भी देख लेते हैं।
हाँ, तो स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, Ahmad Feraj की पैदाइश कब हुई? तो Ahmad Feraj की पैदाइश उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को हुई। दूसरा सवाल है, Ahmad Feraj कहाँ पैदा हुए? तो पेशावर में पैदा हुए। Ahmad Feraj किस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए? तो पेशावर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर भी रहे। ठीक है, चार नंबर सवाल है, Ahmad Feraj किस अदारा के मैनेजिंग डायरेक्टर रहे? तो नेशनल बुक फाउंडेशन पाकिस्तान के मैनेजिंग डायरेक्टर रहे वो। ठीक है, पाँच नंबर सवाल है, अपनी मौत से कुछ ही दिनों पहले वह बिहार के किस सूबे के मुशायरे में तशरीफ़ लाए? मौत से पहले 2009 ईस्वी को वो बिहार के शहर दरभंगा के मुशायरे में तशरीफ़ लाए। ठीक है, छः नंबर सवाल है, Ahmad Feraj की शायरी के कितने मजमूए शाये हुए? मतलब Ahmad Feraj के शेर व शायरी का किताब कितना शाये हुआ? तो मैं लिखी हूँ ना बारह, आंसर हो गया। ठीक है, अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, Ahmad Feraj बुनियादी तौर पर किस मिजाज के शायर हैं? तो Ahmad Feraj जो है ना वो रूमानी मिजाज के शायर हैं। ठीक है, थोड़ा इसको लंबा चौड़ा कर कर लिख दीजिएगा क्योंकि मुख्तसर तरीन सवालात है, लघु उत्तरीय प्रश्न है, पांच सेंटेंस में लिख दीजिएगा। दूसरा सवाल है, Ahmad Feraj की शायरी का असल महूर क्या है? मतलब मैं Ahmad Feraj का जो है ना शेर व शायरी का मतलब रियल आधार क्या है, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। तीसरा सवाल है, Ahmad Feraj की शायरी किस किस हलके में मकबूल हुई? मतलब Ahmad Feraj की जो शायरी है वो किस किस सर्किल में फेमस हो गई, पॉपुलर हो गई, ये बताना है। चार नंबर सवाल है, Ahmad Feraj की अदालत में कौन कौन से माहनामे और हफ्तावार शाये हुए? क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि Ahmad Feraj जो है वो आ, मतलब लिखने में भी मास्टर थे, ठीक है, और वो पत्रकारिता में भी, उर्दू पत्रकारिता में वो काम भी करते थे। तो उनको बताना है आप लोगों को कि मंथली वीकली उनका कितना मैगजीन्स, कितना पत्रिका शाये हुआ, प्रकाशित हुआ, ये आप लोगों को बताना है। तो मैं माहनामा बताई हूँ ना, दो प्रकाशित हुआ है, इश्तियाक और दास्तान, ये दोनों लिखिएगा। ठीक है, अब बात आती है पाँच नंबर सवाल की, उर्दू गज़ल की रिवायत में आज़ाद गज़ल का तजर्बा कैसा रहा? उर्दू गज़ल की रिवायत में जो आज़ाद गज़ल है उसका एक्सपीरियंस कैसा रहा, आप लोगों को बताना है। तो गज़ल किसे कहते हैं मैं बता चुकी हूँ, उसके पहले वाले वीडियो में जाकर देख लीजिएगा। ठीक है, आगे देखिए छः नंबर सवाल है, गज़ल अरबी के किस सिन्फ से माखूज़ है? तो इसका पता है आंसर क्या है? गज़ल जो है ना अरबी के सिन्फ कसीदा के तस्बीब से माखूज़ है। ठीक है, ये हो गया आप लोगों का आंसर। सात नंबर सवाल है, जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? तो जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो ना उस गज़ल को कहते हैं गैर मुरद्दफ़। ठीक है, आठ नंबर सवाल है, दक्कन के किस शायर के ज़रिए उर्दू गज़ाल गज़ल शमाल तक पहुंची? तो वली दखनी के ज़रिए। ठीक है, इसका क्या होगा? वली दखनी जो कि शायर थे एक, वली दखनी, ठीक है, इनके ज़रिए जो आप लोगों का गज़ल है वो शुमाल तक पहुंची। ठीक है, अब बात आती है नौ नंबर सवाल की, गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? तो गज़ल के पहले शेर को मैं आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में ही बताई हूँ कि मतला कहते हैं, और गज़ल के आखिरी शेर को क्या कहते हैं? तो मक्ता कहते हैं। अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, Ahmad Feraj की हालात ज़िंदगी पर रोशनी डालिए। Ahmad Feraj के बारे में आप लोगों को बताना है, उनकी हालात व ज़िंदगी के बारे में बताना है, तो ये आप लोग लंबा चौड़ा लिखिएगा क्योंकि तवील सवालात है। ठीक है, दूसरा सवाल है, Ahmad Feraj की ज़ेर निसाब गज़ल के पहले और आखिरी शेर की तशरीह कीजिए। ये जो आप लोगों का Ahmad Feraj का गज़ल है, इसमें से पहले और आखिरी शेर का क्या कर देना है, तशरीह कर देना है, खुलासा करना है, आप लोगों को मतलब बताना है। तो आप लोग खुद से करेंगे क्योंकि मैं दोनों गज़ल का तशरीह तो कर ही दी। अब बात आती है तीसरे सवाल की, सिन्फ़ गज़ल से अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। गज़ल किसे कहते हैं ये आप लोगों को बताना है, जो कि मैं इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। चार नंबर सवाल है, दर्ज ज़ैल अल्फाजों के ज़िद बनाइए, ये लास्ट सवाल है। ठीक है, ज़िद बनाना है, यहाँ पर कुछ अल्फाज दिया है उसका उल्टा विपरीतार्थक शब्द लिखना है, तो ये आप लोग खुद से लिख लेंगे। ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है, उर्दू ग्रा उर्दू ग्रामर में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, और इसी के साथ आप लोगों का जो है ना चैप्टर नंबर उनतीस और तीस कंप्लीट होता है। ये आप लोगों का दरख्शा का बुक है ना, इसमें टोटल थर्टी एट चैप्टर है, अड़तीस चैप्टर है, जिसमें से हम लोग इस वीडियो तक हम तीस चैप्टर को कंप्लीट कर चुके हैं। अब बचा आठ चैप्टर, तो आठ चैप्टर को कंप्लीट करना कौन सा बड़ा बात है। इतना मेन मेन चैप्टर को, तीस ठो चैप्टर को हम लोग कंप्लीट कर लिए, तो ये आठ चैप्टर को कंप्लीट करना तो बाएं हाथ का खेल है। ठीक है, तो अगर मेरा वीडियो बीच में एब्सेंट हो जा रहा है, नहीं अपलोड हो पा रहा है, तो आप लोग मैं तीस चैप्टर को पढ़ा चुकी हूँ, उसमें से रिवाइज़ कर लीजिएगा और फिर मेरे वीडियोज़ का इंतज़ार कीजिएगा। एक दिन एब्सेंट हो जा रहा है तो दूसरे दिन अपलोड होगा ही होगा। ठीक है, तो बहुत खुशी की बात है, आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन कि तीस चैप्टर आप लोग कंप्लीट कर लिए। ठीक है, आप लोगों का ये मैं कोर्स कंप्लीट कराऊंगी उर्दू का, टेंशन नहीं लेना है उर्दू का, तो आप लोगों का बेस्ट से बेस्ट मार्क्स आएगा। ठीक है, बस आप लोग मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। जितना ही ज़्यादा आप लोग मुझे सपोर्ट करेंगे उतना ही ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आप लोगों के लिए और बेहतर से बेहतर करने के लिए तत्पर रहूँगी। ठीक है, तो ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।